आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स की फोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि इन्हें आप सभी लोग जानते भी होंगे। ये बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। और मैं जी, मैं जब भी आप देखिए कि नीतीश कुमार की राजनीतिक यात्रा को देखता हूं तो मुझे बचपन की एक घटना याद आ जाती है और मुझे लगता है इस घटना से आप सभी लोग परिचित होंगे। आपने देखा होगा कि बचपन में जिसके पास बैट और बॉल हुआ करता था, वो टॉस में कुछ भी रहे, चित्त रहे पट्ट रहे, लेकिन आपने देखा होगा कि बैटिंग वही करता था जिसकी गेंद और बल्ला रहता था। इसी तरह आप लोग बिहार में देखिए, नीतीश कुमार के पास कितने भी विधायक रहे, उनकी सीटें कितनी भी रहे, लेकिन आप देखिए कि मुख्यमंत्री हर बार नीतीश कुमार ही बनते हैं। अब आप सोचिए कि तीसरे नंबर की पार्टी रही थी 2020 में, लेकिन आप देख रहे हैं कि फिर भी आपने देखा कि नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनाया गया है। तो आज हम लोग नीतीश कुमार के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे और राजनीता, राजनीति का महारथी भी कहा जाता है नीतीश कुमार को, इसीलिए कहा जाता है। और आप देखिए बड़े-बड़े पॉलिटिशियन को इन्होंने नीचे गिरा के आगे बढ़ते हुए, आप समझ रहे हैं, कुर्सी पर बैठ जाते हैं। इनकी पिक्चर आपको दिख ही रही है। और बिहार को आप लोग देख लीजिए, ये है बिहार, इसकी राजधानी पटना है। और बिहार की अगर हम लोग बात करें सीटों की तो विधानसभा में यहाँ 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। और बिहार से लगे हुए राज्यों को देखें तो उत्तर प्रदेश हो गया आपका, आप देखेंगे फिर झारखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। और यहाँ आप देखेंगे तो इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। किससे लगती है? नेपाल से लगती है। अगर नीतीश कुमार की बात करें तो इनका न-, नाम क्या है? असली, असली नाम क्या है इनका? नीतीश कुमार इनका असली नाम है। और इन्हें आप लोग सुशासन बाबू के नाम से भी जानते हैं, मुन्ना के नाम से भी जानते हैं। इनके जन्म की बात करें तो 1 मार्च 1951 में इनका जन्म हुआ था। और जन्म स्थान, जब, जन्म स्थान इनका क्या है? बख्तियारपुर बिहार में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता की बात करें तो कविराज राम लखन सिंह इनके पिता का नाम और परमेश्वरी देवी इनकी माता का नाम। पत्नी की बात करें तो मंजू कुमारी सिन्हा इनकी पत्नी का नाम। और आप देखेंगे इनका एक बेटा भी है, निशांत कुमार इनके बेटे का नाम है।
अगर हम लोग नीतीश कुमार की शिक्षा की बात करें तो श्री गणेश गणेश हाई स्कूल बख्तियारपुर पटना से अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। फिर आगे की शिक्षा ये बिहार कॉलेज ऑफ अभियांत्रिकी पटना साइंस कॉलेज से पूरी करते हैं। और आपको बता दूं मैकेनिकल इंजीनियर हैं नीतीश कुमार। और इनकी जाति की बात करें तो अनुसूचित जनजाति से आते हैं, कुर्मी जाति से आते हैं और राजनीति इनका व्यवसाय है और बिहार के वर्तमान मुख्यमंत्री भी हैं। इनकी राजनीतिक पार्टी की बात करें तो जनता दल है और पसंदीदा नेता जयप्रकाश नारायण है। और आपको बता दूं कि इंदिरा गांधी ने जब राष्ट्रीय आपातकाल लगाया हुआ था, आप सभी को मालूम होगा, उस समय आप लोगों ने जेपी आंदोलन के बारे में सुना होगा। तो नीतीश कुमार हों, लालू यादव हों, या आप देखिए कि सुशील मोदी हों, ये सभी उसी आंदोलन से निकले हुए नेता हैं। ठीक है, तो काफ़ी ज़मीन से जुड़े हुए नेता हैं। अगर हम लोग इनकी राजनीतिक यात्रा की बात करें तो 1971 में राम मनोहर लोहिया की युवा शाखा और समाजवादी युवा जनसभा के सदस्य बनते हैं नीतीश कुमार। फिर आप देखेंगे 1974 में जेपी आंदोलन में शामिल होने पर उन्हें आंतरिक सुरक्षा अधिनियम के तहत गिरफ्तार कर लिया जाता है। 1975 में भी आपातकाल के समय गिरफ्तारी होती है इनकी। 1985 में बिहार विधानसभा के सदस्य बनते हैं पहली बार। नीतीश कुमार 1985 में पहली बार विधायक बनते हैं। और आप सभी जानते हैं कि विधायक अगर आपको बनना है तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। और विधायक का चुनाव किस तरह से होता है? जिनकी उम्र 18 साल हो चुकी होती है, जिनका मतदाता सूची में नाम जुड़ जाता है, वो लोग वोट करते हैं। और अगर आप लोग 18 साल के हो चुके होंगे तो आपका मतदाता सूची में नाम जुड़ गया होगा, आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। फिर आप देखेंगे उन्नीस सौ नवासी में बिहार में जनता दल के महासचिव नियुक्त किए गए और साथ ही पहली बार संसद सदस्य के रूप में चुने जाते हैं। 1990 में केंद्रीय कृषि और सहयोग राज्य मंत्री बने। फिर आप देखेंगे 1999 में केंद्रीय भूतल परिवहन मंत्री बनाए जाते हैं। सन 2000 में वो केंद्रीय कृषि मंत्री बनते हैं। वह पहली बार केवल आठ दिन के लिए बिहार के मुख्यमंत्री बनते हैं सन 2000 में ही, क्योंकि वह बहुमत साबित नहीं कर पाते हैं। तो अगर आपसे कोई पूछे कि बिहार के पहली बार नीतीश कुमार मुख्यमंत्री कब बने थे, तो सन 2000 में। 2001 में वह केंद्रीय रेल मंत्री बनते हैं, केंद्रीय रेल मंत्री बनते हैं। 2005 में उन्होंने भाजपा के समर्थन से दूसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण की हुई है। 2010 में आप देखेंगे तीसरी बार बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली हुई थी। फिर आप देखेंगे 2014 में भाजपा के साथ गठबंधन तोड़ने पर उनकी पार्टी को लोकसभा चुनाव में करारी हार का सामना करना पड़ता है, जिसके कारण उन्हें मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे देना पड़ता है। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि बिहार में ये मुख्यमंत्री किसके सहयोग से थे? बीजेपी के। लेकिन आप सभी जानते हैं कि मोदी को प्रधानमंत्री, जो वर्तमान प्रधानमंत्री है मोदी साहब, इन्हें पसंद नहीं करते थे नीतीश कुमार, और इसीलिए एनडीए से अलग हो जाते हैं नीतीश कुमार और इनकी सरकार गिर जाती है। लेकिन आप देखेंगे 2015 में ही इसी वर्ष उन्हें बिहार के पांचवें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ दिलाई जाती है। वह गठबंधन सरकार थी जिसमें जिसे लोकप्रिय रूप से महागठबंधन कहा गया, जिसमें लालू लालू प्रसाद और कांग्रेस का भी सहयोग इन्हें मिला, जिसमें राष्ट्रीय जनता दल, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और जनता दल संयुक्त पार्टियां शामिल थीं। फिर आप सभी जानते हैं कि 2017 में महागठबंधन को तोड़ देते हैं, महागठबंधन से नीतीश कुमार अलग हो जाते हैं और 27 जुलाई 2017 को भाजपा के समर्थन से बिहार के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले लेते हैं। और फिर आप देखेंगे 2020 में आपके विधानसभा चुनाव होते हैं और मुख्यमंत्री के रूप में फिर से नीतीश कुमार शपथ लेते हैं। और इसीलिए से इसीलिए कहता हूँ, देखिए नीतीश कुमार की बात नहीं कर रहा हूँ, हर नेता की बात कर रहा हूँ। आजकल हमारे देश की राजनीति में आप देखिए, बेटा किसी और पार्टी में, बेटी किसी और पार्टी में, आप बीवी किसी और पार्टी में और खुद किसी और पार्टी में। आप देखिए कि नीतीश कुमार हर पार्टी से गठबंधन कर चुके हैं। आप देखिए मोदी को नापसंद करते थे एक समय, और आजकल आप देखिए कि मोदी को काफ़ी पसंद करने लगे हैं नीतीश कुमार। और मजबूरी भी, वो कहते हैं ना कि मजबूरी भी रहती है। अगर अब हम लोग बिहार के मुख्यमंत्री से जुड़े हुए कुछ विवाद भी देख लें, क्योंकि आप देखते हैं कोई भी नेता रहता है तो उससे विवाद विवादों का जुड़ना स्वाभाविक सी बात हो जाती है। एनडीए प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी के नाम की घोषणा के बाद 2014 आम चुनाव से पहले नीतीश कुमार ने भाजपा के साथ अपना गठबंधन तोड़ दिया था और 2015 में लालू प्रसाद और कांग्रेस के साथ गठबंधन से बिहार में चुनाव चुनाव में ये रहते हैं। फिर आप देखेंगे बिहार चुनाव के दौरान एक तांत्रिक से मिलने का वीडियो वायरल होने पर भी वह विवादों में रहे थे, सुर्खियों में रहे थे। 2010 में उनके द्वारा उत्पादक मंत्री जमशेद अशरफ को बर्खास्त करने के बाद अशरफ ने उन पर आरोप लगाया कि वह शराब पर करों की चोरी में शामिल है, जिसके कारण 500 करोड़ रुपए के राजस्व का नुकसान हुआ है। बिहार के मुख्यमंत्री की नियुक्ति और बर्खास्तगी में जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार पर विवादास्पद टिप्पणियां भी की थी। और आजकल आप देख रहे हैं जीतन राम मांझी नीतीश के सहयोगी हैं। तो कहते हैं ना कि आप देखिए राजनीति में कम कौन किसका दुश्मन हो जाए, कौन दुस, दो, दुश्मन दोस्त हो जाए, ये कहा नहीं जा सकता है। राजद और कांग्रेस के साथ गठबंधन तोड़ने पर उन्होंने 24 घंटे में बिहार में सरकार बनाई और भाजपा का समर्थन किया और भाजपा का समर्थन लिया। इसमें ऐसा भी कहा जाता था कि ये गठबंधन आप देखिए टूटा बाद में था, पहले इस पूरी सरकार का गठन होने की प्रक्रिया पूरी हो चुकी थी, बीजेपी से इनकी बात हो चुकी थी, उसके बाद ही इन्होंने जो लालू यादव, लालू प्रसाद यादव की पार्टी थी और कांग्रेस थी, इससे इन्होंने गठबंधन तोड़ा था अपना। तो यही कहानी रही अभी तक नीतीश की।
और आगे क्या होता है नीतीश कुमार के बारे में, आगे भी क्या ये मुख्यमंत्री बने रहते हैं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। हम आपको ये ज्योतिषी तो है नहीं कि भविष्य के बारे में भी बताना शुरू कर देंगे। और इसके लिए आप लोग सोशल मीडिया से जुड़े ही हैं, न्यूज़पेपर फॉलो करते रहते हैं, टीवी चैनल्स देखते रहते हैं और अखबार भी पढ़ते रहा करो, तो मालूम चलता रहेगा कि देश में कौन सी कहाँ सी कौन सी घटना घट रही है, कौन किसके साथ गठबंधन कर रहा है, किस पार्टी में शामिल हो रहा है, किसके साथ सरकार बना रहा है। यही सब तो होता है देखने के लिए। और मेरा ऐसा भी मानना है कि आजकल आप लोगों को टाइम पास करने के लिए हमारे नेता काफ़ी हैं। आप नेताओं को देखते रहिए। अगर आप लोग कल अगर कोई कांग्रेस का राहुल गांधी भी बीजेपी में शामिल हो जाए या बीजेपी वाले कांग्रेस में शामिल हो जाएं, तो इसमें आश्चर्य होने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। देश में राजनीति में कुछ भी हो सकता है, ठीक है।